आपने बात करें रिजल्ट्स स्पेसिफिक बात करें लेए और महिंद्रा होलीडेज ना जे परिणाम जाहर था तो आ अंदर गत आपनी साथे चर्चा करवा जोड़ा है रहा चे कम्ती ना करेंडी नसीयो कविंद्र सिंग कविंद्र जी सफ़ागति सीनब्स बज़ार पर आपका स्पेशेलिया और रिजल्स के उपर जब हम बात कर रहे सबसे पहले हम लेना चाहेंगे आपके अपनी कमेंट्स on quarter to earnings के ऊपर आप क्या कमेंट्स देना चाहेंगे कविंदे जी आवज आ रही है मेरी बिल्कुल आ रही है सबसे पहले हम जानना चाहेंगे आपको अपनी कमेंट्स लेना चाहेंगे अब क्या अपके कमेंट्स रहेंगे परिनाम के उपर तो क्वाटर टू के जो हमने रिजल्ट्स अनाउंस किये कल वो एक हमारा बहुत ही पहितरी क्वाटर रहा उस क्वाटर में हमको सबसे बड़ा जो देखने को मिला हमारी इंकम 14 प्रतिश्यत से बढ़ी और हमारी रिजॉ पिछले येर में सेम पॉटर में और इसके चलते हमारी रूम नाइट्स थी वो 27 पृतिशत से बढ़ी और हमको इसका काफी फाइदा हुआ अगर आप हमारे profits को भी देखें तो हमारे profit margin जो है EBITDA margin 28 प्रतिशत पे बैठे हमारा PBT margin 14 प्रतिशत पे बैठा और अगर हम one-offs को extrude कर दें पिछले साल हमारे पिछले quarter में पिछले साल के quarter में करी 15 करोड का हमको extra income हुई थी क्योंकि प्रतिशत से बढ़ा PBT 5 प्रतिशत से बढ़ा तो यह हमारा best ever quarter रहा एक तरफ से अगर income देखूं इबिटा देखूं PBT देखूं margins को अगर मैं देखूं अगर मैं margins को pre-pandemic level से देखें तो हमारे EBITDA margin 500 basis points बढ़े Q2 FY20 जब कि हमने 1100 कमरे बढ़ाए Q2 FY20 से FY23 तक और हमारे margin जो थे यह हमारे PBT margin 270 basis points के करीब बढ़े अगेंस Q2 FY20 pre-pandemic तो यह बहुत ही बेतरीन quarter रहा हमारे member editions भी 4400 के करीब करीब आ गए और हमारे upgrades भी double हुए और हमारा जो AUR है average unit realization भी बहुत बढ़ा 2.6 lakh से 3.9 likes तक चला गया और जहां तक holiday club results की performance का सवाल है उनके हाँ पिछले साल कुछ उनको government subsidy मिली थी COVID के चलते अगर मैं उसको हटा के देखूं तो उनकी income की growth चौदा प्रतिशत के करीब रही और चौविस प्रतिशत के करीब करीब उनका इविड़ा भी रहा और अगर मैं यह भी साथ में देखके चलूं कि उनके EBIT DEA जो उनका EBITDA जिसे हम बोलते हैं करीब करीब 1.9 मिलियन के करीब आया इस quarter में जो कि यह बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही performance है considering वहाँ पर inflation है इस समय और उनके हाँ occupancy भी 70% के करीब रही spa hotels जी जैसे कि कविंदर जी नेक्स्ट में पूछना चाहरी थे आपको members edition के उपर जो कि आपने इस answer में बता दिया है तो next में पूछना चाहूंगे on membership तो यहां पर आप कितनी membership दे रहे जो रिनियूर के लिए आपके पास आई है for this year और next year membership जैसा कि मैंने आपको बताया है हमारा membership edition करीब 4397 के करीब रहा जो कि एक बहुत ही अच्छा membership edition माना जाएगा क्योंकि अब हमारा जो vacation ownership का business है इसमें लोगों को यह चीज़ पता चल गई है कि वही अगर आप membership लेते हैं तो आपको आगे कमरों के लिए पैसा नहीं देना पड़ता तो inflation के टाइम पे यह बहुत ही अच्छा तरीका है जिससे कि आप अपने holidays कर सकते हैं तो membership जहां तक है जैसे कि पिछले चार running quarters में देखें तो हम 4000 की ऊपर हमारा membership edition हो रहा है membership editions में definitely movement हो रहा है अगर मैं अपने कमरों को भी देखूँ तो हमारे कमरे मैंने जैसे बताया कि पिछले साल से इस साल 500 कमरे बढ़ चुके हैं हमारी total inventory 4715 तर पहुंच चुकी है 86 resort है हमारे पास तो यह एक momentum जो है वो दिख रहा है हमको हम capital investment करेंगे 1200 से 1500 करोण का 1500 कमरे और बढ़ाएंगे हमने जो पहले forecast रीफी 5500 की वो हम we are well on track to cover that तो हमारे कमरे भी बढ़ रहे हैं हमारे member भी बढ़ रहे हैं हमारी income भी 14 15 प्रसिशन से बढ़ रही है और हमारे profits में भी growth आ रही है तो यह बहुत बड़ी अच्छी स्टोरी जो है बंद के आ रही है हमारे महिंद्रा holidays के लिए by अक्टोबर में मैं आपके दर्शकों के लिए बता दू हमारा 83 प्रतिशन के करीब अक्टोबर में भी हमारी occupancy रही और यह quarter हम को लग रहा है कि हम 84 प्रतिशन के खतम करेंगे occupancy के definitely और next कविंदर जी inventory edition के बारे माब क्या कहेंगे कुछ प्लान है for a 523 जैसी कि अभी हम दे प्लान effort 23 के लिए आप क्या दे रहे हैं तो इन्मेंटर इडिशन का जहां तक सवाल है मैंने आपको जैसे बताया कि हम 4700 पे पहुंचुके हैं 200 कम्रें आप कर दिये हैं हमने अभी अगर आप देखें तो हमारे 200 कम्रों की इजाफा हुआ इस छे महीने में और अगर आप ध तो हमारे रूम एडिशन में काफी तेजी से बड़ोतरी हो रही है हमारे 185 रूम का एक बहुत बड़ा एक्सपैंशन चल रहा है गंदागाट प्रोजेक्ट में एक हमारा गल्पती फूली में प्रोजेक्ट है जिसको की हम चालू करेंगे वो भी 100 क्रों का इंवस्मेंट ह करीब करीब 200-200 कमरे होंगे उसमें और हमारा पुदुचरी जो हमारा रिजॉट है उसका भी एक्सपैंशन का हमारा पूरा प्ला बन चुका है उसमें भी 60 कम्रें आप करेंगे और अगर हम देखते चले हमारे पास लैंड बैंक भी है और हम लोग लीजिंग भी देख रहे हैं हमारे पास एक्पॉजिशन में भी मोमेंटम दिख रहा है कि हमको एक्पॉजिशन होगी रिजॉट की तो मैं जहां तक देखू हमारे लिए इंवेंटरी की पॉजिशन काफी अच्छी सुधरती हुए दिख रही है जी एंट कविंदर जी लास्ट ली पूछना चाहू है अगर आप अपना क्वेस्टन दुबारा रिपीट करेंगे तो अच्छा होगा मुझे थोड़ा सा ठीक से सुनाई नहीं पड़ा एवर कंसिडर्ड डी मर्जिंग ऑफ टू बिजनसेस मलब एमेच आरेल की बात करें और एच सी आरो की बात करें तो कमती ने कभी एवर कं ही नहीं पड़ रहा है कुछ दिस्टर्बंस है आपकी तरह से सर में यह पूछना चाहरे थी अगर एच सी आरो की बात करें तो अपरेशनल प्रॉफिट्स में कैसा आप योगदान देख रहे हैं कंट्रिबुशन देख रहे हैं एच सो हालिडे क्लब रिजॉट्स आपका क पर्फॉर्मेंस ऑपरेटिंग लेवल पे देखें तो 14 प्रतिशन इंकम की ग्रोथ है और करीब-करीब 23 प्रतिशन इबिडा की ग्रोथ है और वो पॉजिटिव इबिडा उन्होंने डेलिवर किया है 2 मिलियन का 1.9 मिलियन का तो हमारा जो फ्यूचर हम देख रहे हैं Q3 औ की इंकम बढ़ी और टोटल इंकम उनकी 8 प्रतिशत से बढ़ी अगर हम वान आफ को इग्नोर करके चलें तो जहां तक फ्यूचर का सवाल है Q3, Q4, Q4 उनका बहुत सीजनल कोर्टर होता है Q3 उतना सीजनल नहीं होता है Q3 में हमारा बहुत अच्छा सीजन होता है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको बहुत अच्छे कंसालिडेटेड रिजर्स Q3, Q4 में मिलेंगे क्योंकि XCR का टनाराउं शुरू हो चुका है जी कविंदर जी बहुत बढ़ शुक्रिया हमारे साथ जुड़े और अर्निंग्स के उपर फर्दर प्लानिंग्स के उपर अपने जो कंपनी की योजना है डिस्किशन किया और बेस्ट विशिस फो कामिंग वार्टर साथ अन्ये साथे जबाइस सेल होल पर समय थे होचे के खास करीने एक ब्रेक ले लिए ब्रेक बाद दर्शुक अनिक वेरिस पर करिशन